किद्नी रक्त को साफकर सारे विशाक परदार्थों को मुत्र के रूप में सरीर से भार कर देती है हर मनुष्य के शरीanh में दो किड्णी होती है किसी भी वज़े से अगर एक किड्णी काम करना बंद कर दे तो दूसरी किड्णी पर इंसान जीवित रह सकते है लेकिन एक किड्णी के सारे जिंदगी गुजारना इंसान के लिए बहुती मुश्किल हो जाता है हर दिन बदल रही लाइफस्टाइल की वज़े से इंसान की जीवन सहली खराब होती जा रही है वक्त पर खाना नहीं खाना, दवाईयों का ज़्यादा इस्तमाल करना, पानी की सही मातरा नहीं लेना जैसी कई चीज़ें जो किड्नी को प्रभावित करती है, ऐसे में इस पर भार पड़ता है और ये काम करना बंद कर देती है क्यों खतरना के किड्नी की बिमारी? किर्णी की बीमारी खतरना किसलिए क्योंकि इसका प्रथम अवस्ता में पता नहीं चल पाता किया है किस प्रेकार से संकेत दे रही है और किस प्रेकार से ये खराब हो रही है फिर भी सरीर के कई आसे संकेत होते जिससे अंदाजा लगाए जा सकता है कि किन्नी सही से काम कर रही है या नहीं कर रही आज मैं वोई संकेत आपको बताने जा रही हूँ कि जिस प्रेकार से आपको पता चले किन्नी खराब हो रही है या नहीं हो रही पेट में दर्द होना पेट के बाई या दाई और अगर ऐसे हैं ये दर्द हो रहा है तो इसे नजर अंदाज ना करें क्योंकि किड्नी में खराबी का ये मुख्य लक्षन होता है अगर किसी को ठन लगने के साथ सा तेज बुखार आ रहा है वो भी बिना किसी कारण से तो आप इसे किड्नी के खराब होने का कारण समझ सकते हैं और जल्दी अपने डॉक्टर से जाच कराएं पेशा में खून आना मुत्र विसरजन के वक्त अगर पेशा में खून आए तो फोरण साफदान हो जाएं तो रंस किसी यूरोलाजिस्ट से संपर करें पेशा में खून आना सिर्फ किड्नी खराब होने के लक्षने बलकि किड्नी या मुत्राश्य में कैंसर होने का लक्षन भी हो सकता है बार बार उल्टी आना अगर किसी को पेट दर्ग के साथ साथ बार बार उल्टी आए तो ये किड्नी में परिशानी का संकेत हो सकते हैं ऐसी स्थिति में पहले खुद पैचानने की कोशिस करें कि उल्टी अपच ये किसी और वज़े से तो ये ऐसा नहीं हो रहा है अगर आपको ऐसा लगे तो आप डोक्टर से अवश्य शला ले बार बार पेशाब आना रोजाना से हटकर अगर कई बार आप पेशाब जा रहे हैं तो ये किड्नी की बिमारी के संकेत है ऐसी हालात में जानने की कोसिस करें कि बार-बार पैसाब आनी की वज़े क्या है किड्नी की कोई बिमारी तो नहीं पैसाब में जलन होना मुत्र विसरजन के वक्त जलन या बेचे नहीं हो तो समझे कि या तो यूरीन इंफेक्शन हुआ है या फिर किड्नी में कोई दिक्कत है ऐसे में डॉक्टर की सला आवशे ले मुत्र विसरजन में दिक्कत कई किड्नी के मरीजों में देखने को मिलता है कि उन्हें पेशाब तो बार-बार आता है लेकिन मुत्र विसरजन के वक्त पेशाब नहीं निकलता ऐसी स्थित्य में फोरण समझ जाए कि आपकी किड्नी मुशीबत में है पूरे सरीर में सूजन किड्नी खराब होने पर सबसे बड़ा लक्षन पूरे सरीर में सूजन आना होता है किड्नी सरीर का तरीक पानी और नमक निकालने का काम करती है इसके ठीक तरह से कारे न करने की वज़े से सरीर में पानी बढ़ जाता है और जिसकी वज़े से पूरे सरीर में सूजन आ जाती है ये बैद ही गंबिर स्थित्य होती है इसमें फोरन डॉक्टर से संपर करना चाहिए सांस लेने में तकलिफ होना किड्नी खराब होने पर सरीर में पानी बढ़ जाता है और यही पानी फेफडों में बढ़ जाता है जिसकी वज़े से फेफडे अपना काम करना ठीक तरीके से बंद कर देते हैं ऐसे में सांस लेने में बहुत तकलिफ होती है ये लक्षन दुम्रपान करने पर भी सामने आते हैं लेकिन इसे अंदेखा ना करें अगर आखो के नीचे सूजन अगर आखो के नीचे बहुत सूजन आ गई है तो ये संकेत भी आपके किड्नी के खराब होने के हैं ऐसी स्किती में डॉक्टर से सला अवशे ले कई बर आँखों के नीचे सूजनाने का और भी कई कारण हो सकता है लेकिन फिर भी आप स्तरकता बढ़ते हुए डॉक्टर से अवशे सला लेने बेहोस हो जाना अगर बिना किसी बिमारी आकारण के व्यक्ति बेहोस हो जाए और उपर हमारे द्वारा बताए गए इन लक्षनों में से बेहोस हो जाना अगर बिना किसी बिमारी आकारण के व्यक्ति बेहोस हो जाए और हमारे द्वारा बताए गए जो भी लक्षन है वो अगर आपको दिखाए दे तो समझ जाएए कि आपकी किड्नी में किसी ना किसी प्रेकार से कोई घंबीर समश्या उत्पन हो चुकी है इसलिए आप बिना देर करें डोक्टर से अवश्य सला ले जब किड्नी की परेशानी बहुत गंबीर स्तीती में पहुंच जाती है और उसे कोई लाज नहीं मिलता तब सरीर के पास आखरी रास्ता यही संकेत होता है जिसके कारण इंसान बेहोश हो जाता है जिसे वो आपको यही बताने की कोशिस की जाती है कि किड्नी खराब हो चुकी है किड्नी देती है खत्रे का संकेत हमारे द्वारा बताए गए इन लक्षनों को ध्यान से आपने अगर देखा है तो आप सचेत रहें अगर आपको ऐसे गंबिर संकेत दिखाई दे तो आप अपने डोक्टर से अवश्य शला लें क्योंकि जिन्दिगी पेहदी अनमोल है इसे सवाना सिर्फ आपके हाथ में है त्यारे दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार दोस्तों जय हिंद